Hello friends, welcome back to our channel. तो देखिए, आज मैं बिल्कुल एक यूनिक काम करने जा रही हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा और पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और बेस्ट चीज़ों का कैसे यूज करते हैं ये भी मैं दिखाऊंगी। ये अटैची का कवर का एक वीडियो डाली थी, वीआईपी का कवर का। तो देखिए आज मैं उसको निकाली हूँ और ये काफ़ी बड़ा बड़ा है। तो इसमें देखिए मैं क्या भरने वाली हूँ। बिना मिट्टी के ग्रो बैग भरने का आज मैं आप लोग को ऐसा ट्रिक बताऊँगी कि आप लोग भी अब कभी भी नहीं फेंकेंगे। और देखिए ये क्या है, ये लकड़ी का बुरादा है जो जैसे घर में काम होता है फर्नीचर का, तो काफ़ी दिनों से रखा हुआ है। और यही इतना ही नहीं है, अभी दो तीन बोरी और भी रखे हूँ। तो सबको मैं अपने गार्डनिंग में मैं यूज करूँगी क्योंकि मैं माटी का बहुत कम यूज करती हूँ। तो देखिए काफ़ी बड़ा ग्रो बैग है, तो इसको भरने में कम से कम दो को भरने में कम से कम दो बोरी लग जाएगा। तो देखिए मैं क्या करके लाई हूँ, टेरिस पे जितने भी पीले पत्ते सब हुए थे वो सब मैं निकाल के लाई। और देखिए दो प्लांट पिछले साल का मैं कटिंग से लगाई थी और ये गणेशा प्लांटर बना के दिखाई थी ऑयल कैन का, उसी में लगाई थी। लेकिन अब जब मैं देखी कि इसमें ना इतना ज़्यादा रूट बाउंड हो गया है कि ये पीला पड़ने लगा है और इसको ज़्यादा कोड़ाई करने का भी जगह नहीं है क्योंकि प्लांट काफ़ी बड़ा हो गया है। तो मैं सोची कि इसको अगर कोई ग्रो बैग या कोई बड़ा गमला दे दूँगी तो बहुत अच्छा से चलेगा। और सारे टिकोमा के प्लांट मेरे काफ़ी बड़े हो गए हैं। तो देखिए अभी मैं जब ये सीढ़ी के नीचे रखी थी तो देखी कि भींग गया है पूरा। तो मैं सोची कि ये सब रख के क्या करूँगी, तो इसी से मैं कवर कर रही हूँ। तो देखिए डिकम्पोज होने के लिए मैं पहले पत्तों का, फ्लावर का, बहुत सारे फ्लावर, जब हम लोग का पूजा नहीं होता था तो सारा फ्लावर तोड़ के मैं रख देती थी जब स्पेंड हो गया था तो। और देखिए सबको मैं नीचे कवर कर दी। इससे क्या होगा कि नीचे से डिकम्पोज होगा। और बिल्कुल ये राइस हस्क की तरह है, लेकिन राइस हस्क में फंगस लगता है और इसमें नहीं लगेगा कभी भी फंगस। तो आप लोग भी कहीं भी अगर कोई मिस्त्री काम कर रहा है वहाँ से भी ला सकते हैं, लेकिन ये मेरे घर का ही काम हुआ था तो मैं इसको तीन चार साल से रखी हूँ, बहुत दिन से। और देखिए ये दोनों ये कैन टूटने वाला था तो इसको मैं कवर कर दी और बिल्कुल भी मिट्टी नहीं डाली। और देखिए ये जो प्लांटर टूट गया था इसको भी मैं सीजर से कट कर दे रही हूँ, फेंकूँगी नहीं क्योंकि ये मेरे गलती से टूटा है। इतना ज़्यादा रूट बाउंड हो गया कि जब मैं खींची तो ऊपर से पूरा गणेशा का ये प्लांटर ही टूट गया। तो देखिए मैं इसको कट कर दी। और अभी तो काफ़ी बारिश हो रहा है, बाद में इस पर कोई डिज़ाइन बना दूँगी, ऐसे भी अच्छा लगेगा। इसमें ऐसा प्लांट लगाऊँगी कि पता ही नहीं चलेगा। और देखिए इसको कलर करने का भी ज़रूरत नहीं है। और ये इन्वर्टर बॉटल काफ़ी पुराना है, तीन चार साल, तो इसको भी मैं ऊपर से काट के थोड़ा सा नया शेप दे दी क्योंकि अभी कलर पेंट तो कुछ भी नहीं कर रही हूँ। और देखिए इसमें ढेर सारा टेरिस से अपना कटिंग लेकर आई हूँ कि फिर बहुत सारा कटिंग ग्रो हो जाएगा। तो गिफ्ट भी कर सकती हूँ। घर में भी ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट लग जाएगा। देखिए बहुत ज़रूरी होता है प्लांट को शेप में देना। और सारे मेरा टिकोमा ऊपर का टेरिस पर काफ़ी लंबा लंबा हो गया है तो सबको शेप में भी दूँगी। और फरवरी में ट्रांसप्लांट करने के बाद भी काफ़ी रूट बाउंड हो गया। और देखिए इस बड़े ग्रो बैग में एक तो मैं चांदनी का प्लांट लगा दी, चांदनी का दस कटिंग मेरा ग्रो हुआ है। और इसके बाद मैं एक बैगन का प्लांट भी लगा दी कि ऊपर चांदनी खिलेगा और नीचे बैंगन इसमें फ्रूटिंग होगा। और मिट्टी तो बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर रही हूँ। देखिए थोड़ा सा बस इस डब्बे में, मिठाई के डब्बे में मैं मिट्टी अपना जो खाद वाला है वही ऊपर से डाल दे रही हूँ, जिससे ये नीचे डिकम्पोज होने में काफ़ी इसको हेल्प करेगा। और देखिए इसमें चाहिए तो मिट्टी बहुत, लेकिन मैं अभी मिट्टी नहीं डाल रही हूँ। जब ये प्लांट सेट हो जाएगा और बहुत सारा मेरा कंपोस्ट निकलने वाला है, मिट्टी जो मेरा डिकम्पोज बन गया है, जैसे पम्पकिन ये सब लगाई हूँ तो जब खाली होगा बोरी तो इसमें मैं डालूँगी। उसके बाद इसमें जो प्लांट चलेगा ना, तीन चार साल पक्का चलेगा, मैं आप लोग को दिखाते रहूँगी। इसमें ग्रोथ भी जो होगा वो बहुत अच्छा होगा। देखिए एक जो हम लोग मार्केट से ग्रो बैग लेते हैं उससे भी ज़्यादा मज़बूत है। इसमें मैं सीजर से होल कर रही हूँ तो जल्दी से नहीं हो रहा है देखिए। और होल करने का भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं कर दे रही हूँ कि नीचे से भी इसमें पानी नहीं रुकेगा। और देखिए इसमें एक में दो दो प्लांट, बड़ा प्लांट आराम से लगा सकते हैं। तो एक में मैं बैंगन और चांदनी लगा रही हूँ, एक में टमाटर और टिकोमा लगा रही हूँ। और देखिए ये टूटे फूटे डब्बों में भी मैं ढेर सारा कटिंग लगा दी, जैसे अपना नेचर हिबिस्कस लाई थी, ओलियंडर लाई थी। और इस टिकोमा को भी मैं कटिंग करूँगी कि अच्छा शेप बने। और अभी मैं इसको आँगन में रखूँगी दो तीन दिन। ऐसे तो काफ़ी बारिश हो रहा है, लेकिन मैं साइड में बैठ के लगा रही हूँ, तो अभी एक दिन यहीं पर रखूँगी। और उसके बाद का भी अपडेट इसी वीडियो में आप लोग को दिखाऊँगी, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। और पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। देखिए इसी में मोस रोज़ पर्सलेन, और इसका तो मैं क्या बताऊँ, हर दीवार हर कॉर्नर में पानी की टंकी के पीछे मतलब इतना निकला हुआ है कि मैं रोज़ हटाते रहती हूँ फ्रेंड्स। एक बार अगर ला के आप फेंक रख दीजिए तो ये जहाँ जहाँ इसका सीट जाएगा वहाँ प्लांट गिरेगा, नली में हर जगह ये प्लांट निकल रहा है। और देखिए अभी इसको दोबारा से अगर आप लगा देते हैं तो फिर से इसमें ग्रोथ होगा। और अगर आप धूप में इस प्लांट को रख रहे हैं तो फिर से इसमें नवंबर दिसंबर तक फ्लावरिंग होगा। मेरे टेरिस पे तो होते रहता है। और आज इसका भी मैं बहुत सारा काम करने वाली हूँ, आप लोग को दिखाऊँगी। अभी काफ़ी बारिश हो रहा है इसलिए टेरिस का काम ना करके नीचे का काम कर रही हूँ। और देखिए पर्सलेन परचुल का फिर से नया ग्रोथ ले लेगा। देखिए ऊपर कटिंग ग्रो होगा और क्या पता कटिंग ग्रो भी होगा कि नहीं होगा, इसलिए नीचे भी मैं इसको भर दे रही हूँ। एक दो इसी में मेरी गोल्ड भी लगा दूँगी कि नीचे ये सब खिलेगा। और मेरी गोल्ड तो मेरे पास बहुत जाफरी मेरी गोल्ड निकला हुआ है और मैं ऊपर से भी पिंच कर कर के जगह जगह लगा रही हूँ ताकि मेरी गोल्ड का ढेर सारा प्लांट बन जाए और ख़रीद के ना लाना पड़े। देखिए सदाबहार भी इसी में निकला था तो इसका फिर से मैं प्लांट इसी में कर दी, लेकिन पहले जो मिट्टी था वो मिट्टी के जगह में ये लकड़ी का बुरादा डाल दी। तो आप लोग भी लकड़ी को बुरादा में बिल्कुल भी मत फेंकिएगा। और ऊपर से मैं भुड़े से सब डाल दूँगी, अभी जलाई नहीं हूँ। मैं रोज़ सोचती हूँ, लेकिन बारिश हो जाने के चलते नहीं जला पाती हूँ। काफ़ी लकड़ियाँ को सुखा के रखी हूँ तो उसका भी वीडियो मैं आप लोग से शेयर करूँगी। और देखिए कितना अच्छा इसमें दो तरह का मैं हिबिस्कस लगा दी। जगह जगह लगा रही हूँ कि ढेर सारा प्लांट मेरे पास हो जाए। कभी कभी क्या होता है कि समर में इतना ज़्यादा धूप होता है कि प्लांट सूखने लगता है। और देखिए पानी डाल दे रही हूँ और इसमें हम, मैं अपडेट भी दिखाऊँगी आप लोग को। तो आप लोग भी इस तरह के अटैची के कवर घर का कोई भी वेस्ट को जैसे बैग में भी लगा सकते हैं। और देखिए कितना प्यारा लगने लगा जब मैं इसको कवर करूँगी तो। और देखिए मैं तीसरा दिन का अपडेट दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। मैं आँगन में रख दी थी दूसरे दिन और तीसरा दिन देखिए बारिश से इतना हरा भरा जैसे कि इसको कितना ज़रूरत था ये ग्रो बैग का। मतलब वो कंटेनर में, ऑयल कैन में बिल्कुल ये सूख रहा था। देखिए तीन दिन बाद जो भी पीला पत्ता है उसको हटा दे रही हूँ। इसके बाद इतना हेल्दी ग्रोथ होगा कि मैं आप लोग को दिखाऊँगी। और आज अब मैं इसको टेरिस पे ले जाऊँगी और टेरिस पे या चेयर पर इसको रखूँगी, क्योंकि अभी कुछ स्टैंड ये सब नहीं बनाई हूँ। और देखिए इधर कितना स्टैंड फ्लावर हो गया है, सबको हटाऊँगी और उसका भी वीडियो आप लोग से शेयर करूँगी। ये पूजा नहीं करना था तब का वीडियो है फ्रेंड्स। काफ़ी फ्लावर खिल गए हैं। और देखिए ये इधर अपराजिता में कि, किस तरह से ग्रोथ हुआ है। अपराजिता को भी बहुत प्लांट को इधर उधर करना है, क्योंकि एक में दो दो तीन तीन प्लांट अभी निकल रहे हैं। तो सब मैं टेरिस पे ले जाके लगा दूँगी। और देखिए फ्लावरिंग का तो रोज़ मैं टी बना लेती हूँ, ग्रीन टी में डाल के और पी जाती हूँ। देखिए ये बहुत सुंदर लग रहा है। अगर आप लोग को पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस तरह का बेस्ट चीज़ों का यूज़ ज़रूर कीजिए। गमला तो मैं बहुत ख़रीदी हूँ, लेकिन अब सोच रही हूँ कि घर के सब बेस्ट चीज़ों में ही प्लांट लगाऊँगी। ऐसे मैं पहले भी लगाती थी। देखिए इधर सब डब्बे में ही लगे हुए हैं और सारे कटिंग ग्रीन हो गए हैं। हो सकता है कि लग भी जाए, नहीं भी लगेंगे। और आज टिकोमा को मैं येलो टिकोमा को इसमें जो लगा है पूरा फ्रोनिंग कर दूँगी और जब ढेर सारा कटिंग लगा दूँगी। काफ़ी बारिश हो रहा है। Thank you.